Different venue, different opponent, different players and yet the same story for Team India. जी हाँ, कल Belarus के खिलाफ हमारे भारतीय फुटबॉल टीम को Belarus के हाथों 3-0 स्कोर लाइन से एक बहुत ही बड़ा हार का सामना करना पड़ा। हम बात करेंगे इस मैच के बारे में, हमने मिस्टेक्स कहाँ पे किए, बट उससे पहले let's talk about the team Belarus. और गाइस, Belarus एक ऐसा टीम है जो रेगुलरली यूरोप की हैवीवेट्स कंट्री के साथ फुटबॉल खेलते रहते हैं। रिसेंटली बेल्जियम, वेल्स, चेक रिपब्लिक जैसे टीमों के खिलाफ Belarus ने फुटबॉल खेला था। एंड यस, काफी तगड़ी ओपोनेंट है Belarus और कहीं ना कहीं इस मैच में इंडियन टीम की रियलिटी चेक होने वाले थे और आखिर में जाके वही हुआ। तो गाइस, जैसे कि आप सभी को पता है आईपीएल आ रहा है और गाइस आईपीएल की सीजन में ये वेबसाइट आपको 25,000 के bonus on the first deposit दिलाते हैं। इसके अलावा 24/7 लाइव कस्टमर सपोर्ट भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे।
Grab a 150% bonus on your first deposit. Don't miss out, grab it now.
Fantasy team यहाँ पे बनाइए और बड़े-बड़े कैश रिवार्ड जीतिए। दोस्तों 60 रुपीज के कैशबैक आपको मिल जाएंगे, लिंक कमेंट पे पिन करके रखा है। तो दोस्तों इस वेबसाइट को जरूर विजिट कीजिए। Indian footballers were in no match with the Belarusian player. जी हाँ, जिस तरह के पासिंग Belarus के प्लेयर्स कर रहे थे, जिस तरह के अप्रोच और इंटेंट के साथ Belarus के टीम फील्ड पर उतरे थे, ऐसा लग रहा था they were determined to win the match. Indian defenders press तो कर रहे थे, लेकिन Belarus के प्लेयर्स ने वो कंपोजर दिखाया and they were clinical in their passing and positioning. India के तरफ से वो इंटेंट मुझे इस मैच में दिखाई नहीं दिया, वो एग्रेशन नहीं थे। It look like tired legs were playing for India. हम अपने में ही बॉल पास नहीं कर पा रहे थे और अगर कुछ पासेस किए भी थे तो वो भी अपने हाफ में ही किए थे, causing zero threat to the Belarusian defence. तो गाइस जाहिर सी बात है, साफ तौर पर there was a difference in quality between the two teams. और guys this is what football is, you know there is no shortcut in football. अगर आप Belarus और भारत के फुटबॉलिंग स्ट्रक्चर को कंपेयर करेंगे, you will see there is a big big difference. जब तक आप एक यूनिफाइड लीग के साथ साथ अपने ग्रासरूट स्ट्रक्चर पे इंपॉर्टेंस नहीं देंगे, जब तक फुटबॉल को एक रेवेन्यू अर्निंग स्पोर्ट्स नहीं बनाएंगे ताकि फुटबॉल क्लब्स भारत में सस्टेन कर सके, you won't get the desired result. And I'm surprised how Apuia, Chhangte and all played for Mumbai City FC on the same day when Indian team is playing against Belarus. All India Football Federation के पास वो पावर होना भी चाहिए कि अपने प्लेयर्स को अपने पास ही रख सके। How clubs are taking advantage of that and keeping important players with themselves rather than sending them to national duty. तो गाइस बहुत सारे बातें हैं जिनको एक ही वीडियो में डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है। अगर आप भारतीय फुटबॉल फैन हैं then don't live in fool's paradise thinking हम ये कर देंगे वो कर देंगे, Belarus को हरा देंगे, we gonna rule Asia. It's not gonna happen unless we change our system and grassroots culture. So guys, that's it from this video. I hope you enjoyed it. Until then, stay safe, stay healthy. Alvida.